पवन काजल, होशियार सिंह, लखविंदर राणा हिमाचल प्रदेश में मौजूदा राजनीति के कुछ ऐसे चेहरे रहे हैं जिन्होंने हाल ही में भाजपा का दामन थामा है। और इनमें अगर हम बात करें तो पवन काजल और लखविंदर राणा की राजनीतिक पृष्ठभूमि भाजपा के साथ सही है। वहीं होशियार सिंह और प्रकाश राणा आजाद रूप से चुनाव जीत कर आए थे, लेकिन मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के साथ इनके निजी संबंध ही इतने मधुर रहे कि मुख्यमंत्री ने इन्हें अपने अपने विधानसभा क्षेत्रों में विकास के लिए खुला हाथ दिया था। यही कारण है कि जब मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने होशियार सिंह और प्रकाश राणा को भाजपा में आने के लिए कहा तो वे बिना शर्त और बिना कुछ सवाल जवाब किए सीधे भाजपा में शामिल हो गए थे। और कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर का कद भी इससे काफी बढ़ गया था। उसके बाद अगर हम बात करें तो कांग्रेस छोड़कर पवन काजल भाजपा में आए, लेकिन यहाँ पर बड़ी बात यह है कि पवन काजल और होशियार सिंह दो ऐसे विधायक हैं जो कि अपने अपने चुनाव क्षेत्रों में अगर पार्टी ज्वाइन नहीं भी करते तब भी मजबूत स्थिति में नजर आ रहे थे। ऐसे में उन्होंने क्यों भाजपा ज्वाइन की, एक बड़ा सवाल है और इस सवाल की लगातार चर्चा भी सत्ता के गलियारों में रहेगी। जब पवन काजल और होशियार सिंह अपने अपने विधानसभा क्षेत्रों में इतने मजबूत हैं तो ऐसी क्या मजबूरी हो गई थी कि उन्होंने भाजपा ज्वाइन की। इसको लेकर जब हमने निजी तौर पर इनसे बात की तो उन्होंने बताया कि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने उनको काफी सहयोग दिया है, जो मांगा वो मिला। ये भी वजह रही कि वे मुख्यमंत्री को इनकार नहीं कर पाए। इसके बाद अगर हम बात करें तो साफ तौर पर कांग्रेसी पृष्ठभूमि से अगर कोई आया है तो वो हर्ष महाजन है, जो कि 45 साल तक कांग्रेस पार्टी में रहे, मंत्री भी रहे और अन्य महत्वपूर्ण पदों पर भी रहे, और तो और कार्यकारी अध्यक्ष भी पार्टी ने उनको बनाया था, लेकिन उसके बाद भी उन्होंने कांग्रेस पार्टी को अलविदा कह दिया। उनके कांग्रेस से भाजपा में आने को लेकर बड़ी चर्चा है, क्योंकि चुनावी राजनीति को वे 2003 से ही अलविदा कह चुके हैं। ऐसे में भाजपा में आकर क्या करेंगे या किसी सोची समझी रणनीति के तहत वे भाजपा में आए हैं, इस तरह की चर्चाएं उठ रही हैं। अब एक बड़ा नाम मतलब भाजपा के पूर्व संगठन मंत्री, भाजपा के पूर्व जिला अध्यक्ष और भाजपा के तीन बार सांसद रह चुके सुरेश चंदेल आज कांग्रेस पार्टी छोड़कर भाजपा में शामिल हो गए। राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा का बिलासपुर गृह जिला है और सुरेश चंदेल भी बिलासपुर जिला से ही आते हैं। उन्होंने अपने राजनीतिक मित्रों से करीब दो तीन महीने की मंत्रणा और मशक्कत के बाद ये फैसला लिया कि वे भी अब राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा के कद को राष्ट्रीय स्तर पर और बढ़ाएँगे और कांग्रेस पार्टी को छोड़कर भाजपा का दामन थाम लेंगे। कांग्रेस पार्टी को छोड़ने का सबसे बड़ा कारण ये भी माना जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी ने उन्हें बिलासपुर सदर के लिए टिकट देने के लिए कंसीडर तो जरूर किया, लेकिन कभी हाँ कभी ना में फंसी कांग्रेस पार्टी ने सुरेश चंदेल को टिकट के लिए नेताओं के घर घर भटकने के लिए मजबूर कर दिया, जो कि सुरेश चंदेल को कहीं ना कहीं मंजूर नहीं था, क्योंकि उनका राजनीतिक कद भाजपा में इतना बड़ा था कि टिकट खुद उनके पास आती थी। ऐसे में अंतिम समय में अब सुरेश चंदेल ने यह फैसला लिया है। हालाँकि कांग्रेसी कहते हैं कि टिकट तो उनका लगभग तय था, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दौरे से ठीक पहले उनका ये बड़ा कदम कहीं ना कहीं राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा का कद तो बढ़ा ही गया, उसी के साथ मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के लिए भी एक नया राजनीतिक समीकरण बनाता नजर आ रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर प्रदेश में डैमेज कंट्रोल पर लगातार काम करते नजर आ रहे हैं। यही कारण है कि उन्होंने ब्लॉक मंडी सदर से विधायक अनिल शर्मा को भी अब भाजपा में ही रहने के लिए मना लिया है। हालाँकि माना जा रहा था कि वे जल्द ही भाजपा छोड़कर अपने पुराने घर कांग्रेस में शामिल हो सकते हैं और यही कारण है कि उनके बेटे जो कि कांग्रेस पार्टी में महत्वपूर्ण पद पर थे, वे भी अब जल्द ही कांग्रेस पार्टी छोड़कर भाजपा में शामिल हो सकते हैं, क्योंकि अनिल शर्मा ने कहा है कि परिवार एक ही पार्टी की राजनीति करेगा, दोनों पार्टियों की राजनीति नहीं की जा सकती। कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हिमाचल प्रदेश आना है और सिलसिलेवार तरीके से लगातार कांग्रेस के लोगों को भी भाजपा में शामिल किया जा रहा है। भाजपा के लोग जो नाराज होकर चले गए थे, उनको भी किसी ना किसी तरीके से राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा मनाकर भाजपा में लाने का प्रयास कर रहे हैं। वहीं इस प्रयास में वे कामयाब होते भी नजर आ रहे हैं। मतलब एक तरह से चुनावी माहौल भाजपा के पक्ष में बनाने का प्रयास यहां पर भाजपा के नेता कर रहे हैं और इसका सीधा लाभ भी भाजपा को होता दिखाई दे रहा है। लेकिन सबके बीच में कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हिमाचल प्रदेश के दौरे पर होंगे और एम्स बिलासपुर का उद्घाटन करने आ रहे हैं। अब देखना होगा कि उनके उद्घाटन में वाहवाही और शाबाशी वे किस चेहरे को देते हैं, वे किस तरफ इशारा करेंगे, इसके ऊपर सभी की निगाहें बनी रहेंगी। वहीं इन सबके बीच में कहीं ना कहीं होशियार सिंह, पवन काजल, लखविंदर राणा और प्रकाश राणा के बाद हर्ष महाजन और हर्ष महाजन के बाद अब पूर्व सांसद सुरेश चंदेल भाजपा को लगातार मजबूती देते नजर आ रहे हैं।